दोस्तों मेरे पास ये home theater repair होने के लिए आया है और इसमें प्रॉब्लम क्या है, ना इसमें बेस आ रही और जो साइड के स्पीकर होते हैं सैटेलाइट स्पीकर, ना ही इसमें वो बज रहे हैं। और एक इसमें बज भी रहा है तो उसमें दोस्तों साउंड सरसराहट की आवाज़ आ रही है, जबकि इसमें वॉल्यूम वगैरह कस्टमर डाल चुका है अपने आप ही, मतलब छोटा मोटा उनने काम कर लिया है जो कर सकता था। तो देख सकते हैं ये ऑक्स मोड पे लगा हुआ है सेट और हमने इसको दोस्तों अपने ऑक्स से कनेक्ट कर रखा है। और आजकल मैं दोस्तों सॉन्ग प्ले करके नहीं दिखाऊंगा क्योंकि उसमें कॉपीराइट का इश्यू होता है, मैं अपनी वीडियो ही चला के दिखा दूंगा यूट्यूब पे आपको। तो ये देखिए दोस्तों, हमने हमारे पास जो यहाँ पे कार्ड का सिस्टम हमने लगा रखा है बोर्ड के ऊपर, तो हमने इससे कनेक्ट कर रखा है और ये अपनी वीडियो देखिए यहाँ पे चला रखी है इससे कनेक्ट करके, और वॉल्यूम बिल्कुल फुल है। तो दोस्तों अभी आपको दिखाएंगे, देखिए ना तो इसके अंदर बेस आ रही है, देखिए मतलब इंटरनली जो बेस बजती है, एक तो बेस नहीं बज रही इसके अंदर, ठीक है। और इसमें जो साइड में दोस्तों स्पीकर रखे जाते हैं सैटेलाइट, ना ही चारों में से स्पीकर बज रहे। तो अभी आपको मैं स्पीकर दिखा देना चाहता हूँ। देखिए मैं एक स्पीकर को लेता हूँ, ये मैंने स्पीकर ले लिया, ठीक है। और मैं आपको दोस्तों दिखा देना चाहूँ, ये इसमें चार आउटपुट है, दो एक तरफ दो एक तरफ। तो ये देखिए पहले मैं लगा रहा हूँ, ये देखिए इस तरह का साउंड हो रहा है इसमें। ये देखिए दूसरे में देखिए, ये देखिए दूसरे में सरसराहट की साउंड आ रहा है, बस वही हो रहा है, ठीक है। आप दोस्तों से करेंगे रिपेयर, पूरा कंप्लीट देखेंगे ना दोस्तों, वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाली है, बहुत अच्छे से सिखाएंगे आपको, स्टेप बाय स्टेप समझाएंगे। चलिए करते हैं, इसे खोलते हैं। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले बता देना चाहता हूँ, जो भी बंदे नए हैं हमारे चैनल पे, जो पहली बार विजिट कर रहे हैं, वो चैनल को सब्सक्राइब कर लेना, साथ में ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन पे क्लिक कर लेना और साथ में दोस्तों वीडियो को लाइक भी कर लेना, जिससे कि आपको नई नई वीडियो हमारी रोज़ मिलती रहे। तो दोस्तों हम यहाँ पे इसे जल्दी से खोल लेते हैं, इसे बोर्ड को ओपन कर लेते हैं, कैमरे को कर देते हैं एक जगह सेट, और बैक साइड से यहाँ पे जितने पेच लगे हुए हैं इसको खोल लेते हैं। अभी बताएंगे दोस्तों किस वजह से ये प्रॉब्लम बनती है बोर्ड में जब ऐसी दिक्कत आती है, तो कहाँ कहाँ पे आपको कितनी वोल्टेज कैसे चेक करनी चाहिए। तो सबसे पहले तो जो हमारी प्रॉब्लम क्या है, बेस, मेन जो प्रॉब्लम है बेस नहीं चल रही, तो बेस को देखेंगे क्यों नहीं चल रही। तो ये हमने देखिए दोस्तों बैक पैनल से यहाँ पे खोल लिया है और इसके अंदर दोस्तों टी डी ए बीस तीस वाला आई सी वाला बोर्ड लगा हुआ है, एक ट्रांसफार्मर लगा है बारह जीरो बारह का, बस ये है सिस्टम। कनेक्शन सारे ओके हैं, फिजिकली इससे कोई भी दिक्कत नहीं लग रही, लेकिन यहाँ पे जो हीट सिंक है काफ़ी ओवर हीट हो रही है। तो यहाँ पे तीन आईसी लगी हुई हैं बीस तीस की, तो ये आउटपुट के तार गए हुए हैं, देख सकते हैं ये हमारे आउटपुट के तार हैं, ये तीन तार लेफ्ट राइट और ग्राउंड। और यहाँ पे ये जो तीसरी आईसी है बेस की है, यहाँ पे ये बेस के तार गए हुए हैं ये, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए टेप वेप लगा रखी है किसी ने, देखिए ये टेप लगा रखी है किसी ने, हम इसे हटा लेते हैं। तो सबसे पहले हमें जो बेस का स्पीकर है वही चेक करना पड़ेगा। ये जो बेस के जो दो तार आ रहे हैं इसको ही हमें चेक करना होगा। तो मल्टीमीटर लेंगे, मल्टीमीटर को हम दोस्तों रेजिस्टेंस मोड पे रखेंगे। रेजिस्टेंस मोड पे या तो एट ओम्स या फोर ओम्स इसमें आने आने चाहिए। तो देखिए दोस्तों चेक करते हैं हम, तो ये देखिए दोस्तों, यहाँ पे आ रहे हैं तीन पॉइंट सेवन मेगा ओम्स के आसपास। ये मतलब गलत है, तो ये यहाँ नहीं आनी चाहिए, यहाँ पे तो ए ओम्स में आनी चाहिए थी, ये मेगा ओम्स में आए तो गलत है। तो ये देखिए दोस्तों, ये है बेस के तार। तो हमारा बेस का स्पीकर यहाँ पे ख़राब है, तो स्पीकर तो हमें या तो रिप्लेस करना होगा या उसको रिपेयर करके वायर चेंज करने होंगे। तो अब हम करेंगे क्या, कंफर्म करने के लिए कि हमारे आईसी से तो प्रॉब्लम नहीं है, तो यहाँ पे हम कोई एक्सटर्नल स्पीकर या सबवूफर लगा करके देख लेंगे, जिससे हमें ये पता लग जाए कि हमारा ये आईसी में दिक्कत तो नहीं है या सिस्टम के अंदर दिक्कत तो नहीं है। तो ये देखिए हमारे पास नया चार इंची का सबवूफर है, तो मैं इसको लगा करके आईसी के पिन नंबर वन पे हमिंग चेक करता हूँ। पर लेकिन ऐसे हमिंग चेक नहीं हो, क्योंकि ग्राउंड पे तो मैंने ऑलरेडी हाथ रख लिया, तो ग्राउंड पे लगा के पॉजिटिव पे तो हमिंग कोई चेक नहीं होगी। आईसी जो लगी हुई है पिन नंबर वन पे जब भी चेक होती है जब ग्राउंड पे कनेक्ट ना हो, ग्राउंड पे कनेक्ट ना होने नॉन इन्वर्टिंग हमारी हमिंग करती है। तो देखिए दोस्तों, ब्लूटूथ मोड, एफएम मोड, ये देखिए सब बदल रहा हूँ, तो यहाँ पे बेस काम कर रही है, देखिए बेस अच्छे से काम कर रही है। तो इसका मतलब बेस की आईसी ठीक है, बेस में हमारी कोई दिक्कत नहीं है। बेस हमारी जो सबवूफर है वो ख़राब हो चुका है, उसको चेंज कर लेंगे या उसको रिपेयर कर लेंगे वायरिंग करके, बस वायरिंग ख़राब होती है, ज़्यादा कुछ नहीं होता। तो ये देखिए ये सैटेलाइट का स्पीकर है। अब हमें ये चेक करना होगा स्पीकर ख़राब है या वो हमारी आईसी ख़राब है। तो स्पीकर को कोई मतलब नहीं है, देखिए ये देखिए स्पीकर का कोई मतलब नहीं, क्योंकि वो लगाने पे साउंड दे रहा है। यहाँ से देखिए ये जब ऐसी प्रॉब्लम आती है ना, साउंड के साथ सरसराहट आए और एक आईसी में बिल्कुल ठीक हो, ऐसी कोई दिक्कत ना हो और बारिश सी पड़ रही हो, एफएम सा चल रहा हो, तो समझ जाना दोस्तों आईसी के अंदर हमारा क्या हुआ, पिन नंबर फोर पे और पिन नंबर थ्री पे अंदर शॉर्टिंग बन चुकी है, हाफ शॉर्टिंग, तब ऐसी दिक्कत आती है। तो उस कंडीशन में देखिए एक आईसी तो आउटपुट में स्पीकर लगाते ही कर रहा है, मतलब हमिंग सी कर रहा है। तो जब ऐसी दिक्कत आती है तो हमारी आईसी आउट शॉर्ट हो जाती है। और दूसरे नंबर की जो आईसी है उसमें दोस्तों हमारी साथ में डीसी भी चल रही है, साथ में दोस्तों यानी कि आपकी एसी और डीसी दोनों चल रही है, जबकि चलनी चाहिए एसी। तो हमारा क्या हुआ, पहली आईसी और दूसरी आईसी दोनों ही ख़राब हो चुकी हैं। तो अब इसके अंदर आईसी डालेंगे। आईसी डालने से पहले कुछ चीज़ सावधानी रखेंगे, जिस कारण से आईसी इसमें ख़राब हो रही है बार बार, जो फिर ख़राब ना हो जल्दी से। तो देखिए बोर्ड को हमने खोल दिया है, बोर्ड को कर दिया ओपन। अब हमें करना क्या है दोस्तों, इन आईसी को बाहर निकालना होगा। ये डी सोल्डिंग पंप की सहायता से हम बाहर निकाल लेंगे। और मैं इस डी सोल्डिंग पंप को अगर आप ख़रीदना चाहते हैं तो मैं दोस्तों आपको लिंक डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से जाकर खरीद सकते हो। Soldering iron with desoldering pump, दोनों चीज़ें इसके अंदर। काफ़ी अच्छा प्रोडक्ट है। तो इसे यहाँ जल्दी से हम आईसी को रिमूव कर लेते हैं, आईसी की पिनों को डिसोल्ड कर लेते हैं यहाँ पे अच्छे से, ये देख सकते हो। ठीक है जी।
तो यहाँ पे काफ़ी अच्छे से पिनों की सोल्डिंग हट चुकी है सभी। अब हम यहाँ पे आईसी को खोल लेंगे जल्दी से। तो आईसी तो वैसे टाइट लगी हुई है, लेकिन यहाँ पे प्रॉब्लम कहाँ पर है कि ये जल्दी ख़राब हो रहा है, मैं आपको बता देना चाहता हूँ। देखिए लोकल होम थिएटर में जब भी आईसी बार बार फूकती है, इसका एक सिंपली एक रीज़न होता है। सबसे पहला तो इसमें ओवर हीटिंग का इश्यू। ओवर हीटिंग होता क्यों है? क्योंकि इसमें जो हीट सिंक लगाई गई होती है, एक तो वो बहुत ही ज़्यादा हल्की होती है, ठीक है। फिर जो स्पीकर इस पर लगाए गए होते हैं वो लोकल स्पीकर होते हैं, उनका कोई ओम्स का पता ही नहीं होता। किसी पे दो ओम्स आ रहे हैं, किसी पे ढाई आ रहे हैं, किसी पे तीन आ रहे हैं, और एक ही आईसी पे फिर दो दो स्पीकर जोड़ होते हैं, वही एक डेढ़ ओम हो जाता है। तो आईसी एक डेढ़ ओम को सपोर्ट नहीं करती है, ये एट ओम्स को सपोर्ट करती है। कायदा जो है आईसी का बीस तीस का कायदा जो मैं बता रहा हूँ, जो आईसी ख़राब ना हो। फिर चलो वो भी हमारा देखा जाए भाई, आउटपुट में बहुत से रेजिस्टेंस लगा देते हैं, वो भी चल जाए, कोई बात नहीं। फिर इसका जो ट्रांसफार्मर है ना, वो इतना घटिया क्वालिटी का बनाया गया होता है कि उसमें होता है क्या है, सपोज कीजिए बारह जीरो बारह होनी चाहिए दो सौ बीस वोल्ट पे, तो उसमें होता क्या दो सौ बीस वोल्ट पे वो अट्ठारह जीरो अट्ठारह दे रहा है, या एक तरफ वो अट्ठारह दे रहा है, या एक तरफ दे सौ सोलह पॉइंट कुछ दे रहा है, या किसी में चौदह आ रही है, किसी में हमारी साढ़े तेरह आ रही है। मतलब ट्रांसफार्मर की ही वोल्टेज मिसमैच होती है। फिर चलो वो भी थोड़ा बहुत एडजस्ट हो जाएगा, लेकिन वो एडजस्ट करने वाली चीज़ नहीं है। फिर इसमें जो कैपेसिटर लगे होते हैं, बड़े वाले मेन कैपेसिटर जो होते हैं प्लस माइनस के वाले, वो भी इतने थके हुए क्वालिटी के लगाए गए होते हैं कि मतलब ये होम थिएटर ही पूरा ख़त्म बनाया गया होता है। तो ये इस इस सिस्टम को मॉडिफिकेशन करने के लिए हम एक वीडियो बनाएंगे जो बार बार दिक्कत ना हो, कम पैसों में खर्चे में। तो वो वीडियो आप मिस मत करना, हम वीडियो रोज़ डालते हैं आठ से साढ़े आठ बजे के बीच में, सुबह और शाम को वीडियो आ जाती है। तो ये देखिए ट्रायंगल की डी बीस तीस आई सी ले ली हमने, टी डी एस टी की नहीं ली है, ट्रायंगल की ओरिजिनल आई सी ली हमने। तो अब हमें ये दोस्तों आई सी लगानी होगी, वहाँ पहले हीट कंपाउंड अप्लाई कर लेंगे इन दोनों आई सी के उस पर। तो आईसी बार बार ख़राब ना हो, बस इसमें अब फ़िलहाल अगर ये चीज़ करनी है, या तो बीस पचास आईसी लगा दो या ट्रायंगल की डी की ओरिजिनल आईसी लगा दो, ये तो इसका समाधान है। क्योंकि ये काफ़ी ज़्यादा डिग्री सेल्सियस सहन कर लेती हैं और जो लोकल होती हैं वो जितनी ज़्यादा डिग्री सेल्सियस पे काम नहीं कर पाती हैं। ट्रायंगल की काफ़ी ज़्यादा ओवर हीटिंग पे भी चल जाती है। तो मैं देखिए आईसी लगा दी है और ये मैं यहाँ पे सेट कर लूँगा। दोस्तों ओरिजिनल और लोकल आईसी के पहचानने का बहुत सिंपल तरीका है। देखिए एक तो मैग्नेट पे आपकी आईसी चिपकनी नहीं चाहिए, फिर उसके बाद दोस्तों जो आपकी पिनें हैं उस पर साइनिंग नहीं होनी चाहिए, ये चीज़ याद रखना। जिस पिन पे साइनिंग मिलेगी ना आपको आईसी के, वो लोकल आईसी मिलेगी हंड्रेड वन परसेंट। अब कहोगे कि सर साइनिंग में तो अच्छा होता है, नहीं भाई साइनिंग नहीं होती है कॉपर की पिन पे, ठीक है। उसके बाद में ऊपर का जो एरिया होता है वो कॉपर होना चाहिए, अगर आप घिस के देखोगे लाल निकलेगा। उसके बाद जो उसका प्रिंटिंग होगा, अगर आप दस आईसी लोगे ना उसी उसकी, तो सेम होनी चाहिए।
तो हम जल्दी से इसे कस लेते हैं। मतलब जब आप प्रिंटिंग देखोगे ना इस पर हुई हुई तो 10 पे 10 पे एक एम एम भी डिफरेंट इंगत इधर नहीं हो, इधर उधर नहीं होना चाहिए, बिल्कुल इकसार प्रिंटिंग होनी चाहिए। तो आईसी को ओरिजिनल लोकल पहचानने का ये तरीका होता है, ठीक है। उसके बाद में पिनों का भी डिफरेंट देख लेना है आपको कटिंग विटिंग में। तो हमने दोस्तों आईसी को काफ़ी अच्छे से टाइट कर दिया है। सोल्डरिंग आपको बाद में करनी है, पहले आपका आईसी को टाइट करना है। तो दोस्तों देखिए अब हमें यहाँ पे सोल्डरिंग कर लेनी है अच्छे से। ये देख सकते हैं आप, काफ़ी अच्छे से हमने सोल्डरिंग कर ली है यहाँ पे। और वीडियो को दोस्तों 4K में करके आप साइड से देखिए, काफ़ी अच्छी क्वालिटी आती है। हम वीडियो क्वालिटी पे और वॉइस क्वालिटी पे काफ़ी ध्यान देते हैं, और आपकी कमेंट्स पर और आपके लाइक करने पर हमें पता रहता है कि किस बंदे ने लाइक किया किसने नहीं किया, हमें सब कुछ पता रहता है। कौन वीडियो कितनी देख रहा है ये सब पता होता है। भाई कुछ सीखना चाहते हैं तो वीडियो को पूरा देखा करो। देखिए दोस्तों हम वीडियो पे बहुत मेहनत करते हैं आपके लिए, और हम आपसे पहले भी कह रहे थे अब भी कह रहे हैं, जो हमारे चैनल पे नए विजिट कर रहे हैं सब्सक्राइब कर लो, बिल्कुल फ्री है। आगे आने वाली वीडियो ऐसी ऐसी रहेंगी कि बिल्कुल जीरो से सिखाया जाएगा, ठीक है। हाँ, ये वीडियो खासकर नए मैकेनिकों के लिए इम्पोर्टेंट होती हैं, जो जो हम अब बना रहे हैं, जो आजकल वीडियो बना रहे हैं समय के, रात के समय में, शाम के समय में, वो काफ़ी इंपॉर्टेंट वीडियो चल रही है। जो पुराने मैकेनिक हैं वे भी देख सकते हैं। हम ऐसी ऐसी बात बताते हैं वीडियो के अंदर कि जो आपने पहले नहीं सोचा होगा, आपको पता तो होगा लेकिन सोचा होगा बाद में वो उससे करने से पहले, लेकिन हम आपको कर कुरा के सब बताते हैं, मतलब इंपॉर्टेंट चीज़ें बताते रहते हैं। तो देखिए दोस्तों हमारी दोनों आईसी लग गई है, जल्दी से इसे पैक कर लेते हैं और अभी दोस्तों चला करके देखेंगे। दोस्तों मैं यहाँ साउंड नहीं दिखाऊंगा, बस आपको वॉइस सुना दूंगा जो हम वीडियो में लगाते हैं। एक मैं एलईडी टीवी रिपेयर कर रहा था तो उसकी वॉइस मैं आपको सुना दूंगा। तो देखिए दोस्तों हमने स्पीकर लिया, इसे कनेक्ट कर लेते हैं और अभी देखिए, ये देखिए, अब देखिए साउंड आ जाएगा। ये देखिए, ठीक है जी, देख लो,
ठीक है, अब यहाँ पे 12 वोल्ट आ गए। जैसे ही यहाँ पे 12 वोल्ट आएंगे मेन आईसी की सबसे लास्ट वाले पिन पे 1.2 वोल्ट आ जाएंगे।
ये देखिए साउंड प्रॉपर आ रहा है। ये देखिए दूसरी में चेक करते हैं, ये देखिए दोनों आईसी में बिल्कुल प्रॉपर साउंड है।
तो ये देखिए दोस्तों 2-3 वोल्ट के आसपास यहाँ पे आ गए। ठीक है, ये जो आपकी आईसी देख रहे हैं ये पिन नंबर 30 पे, यानी कि सबसे लास्ट वाले पिन पे आपको 12 वोल्ट मिलेगी।
ये देखिए,
ये देख सकते हो 12 वोल्ट मिल रही है बिल्कुल करेक्ट।
होती है वो चेक कर लेनी है आपको, वो बारह वोल्ट
ये देखिए प्रॉपर साउंड है एकदम बढ़िया, एकदम ज़बरदस्त। तो दोस्तों दोनों आईसी में प्रॉपर साउंड आ चुका है। फाइनली हमने क्या देखा कि दो आईसी ख़राब हो जाने की वजह से ऐसी समस्या बननी थी। अब बेस की दिक्कत है तो बेस की जगह इसमें हम सबवूफर के बेस डाल देंगे और बिल्कुल ओके हो जाएगा। ये बेस के तार यहाँ पे बजा कर छोड़ें और बेस और आपको चला के दिखा देते हैं। ये देखिए दोस्तों, ये देखिए बेस भी काम कर रही है। <coughs> ये देखिए बेस का स्पीकर भी काम कर रहा है, सैटेलाइट भी, यानी कि होम थिएटर पूरा हमारा ओके हो चुका है, अब कोई दिक्कत नहीं है। पूरा सेटअप हमारा बिल्कुल कम्प्लीटली रेडी हो चुका है। हमारी दिक्कत क्या थी, पूरा सेट में सिर्फ दो ही आईसी ख़राब थी और हमारा पूरा सिस्टम यहाँ पे वर्किंग कंडीशन में है।
होते हैं। एक चौहत्तर।
पूरा सेट एकदम बढ़िया तरीके से चल चुका है। ये आईसी हमारी ख़राब हो चुकी थी। आज के लिए इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, वंदे मातरम दोस्तों।